एक खेत से पानी एक खेत में करना बहुत ही ज़्यादा टफ है अभी।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग में। और ये ब्लॉग होने वाला है पूरा रोपा से रिलेटेड, क्योंकि अभी सावन का महीना चल रहा है और रोपा स्टार्ट हो चुका है सभी का। वैसे तो अधिकतर लोगों ने रोपा रोप लिया होगा क्योंकि उधर बारिश हो रही है, लेकिन हमारे गांव में बारिश नहीं हो रही है। इसके वजह से हमें घर से खेत तक पानी पहुंचाना पड़ रहा है। तो शाम को ऐसे खेत में पानी लगाने पहुंचाने के लिए पाइप बिछाया हुआ है, लेकिन उस पाइप को अभी दूसरे खेत में करने के लिए अभी जाना पड़ेगा। और अभी ये देखो टाइम रात का हो रहा है 10:32 और सभी कोई सो चुके हैं। और अभी मुझे जाना है पाइप सीधा करने, पापा और मैं। फ़िलहाल चलो खेत चलते हैं, क्योंकि कल आएगा ट्रैक्टर और पूरा खेत जुतवाना है कल। तो अभी हम लोग आ चुके हैं खेत पे और ये देखो यही पाइप से पानी जा रहा है। शाम से मोटर चल रहा है और अभी तक मोटर चल ही रहा है। और अब तो खेत में हल्का हल्का पानी दिखने भी लगा है, ये देखो, मतलब इतना पानी में आराम से खेत जोता जाएगा। और मैंने शूज़ पहन लिए क्योंकि रात को आने में बहुत डर लग रहा था मुझे। और अब इस खेत में लगभग लगभग पानी हो चुका है, तो इस खेत में कादो करने जितना पानी हो गया। तो अब इस पाइप को दूसरे खेत में ले जाना पड़ेगा क्योंकि उस खेत में भी पानी ज़रा सा भी नहीं है। तो चलो पहले इस पाइप को दूसरे खेत तक ले जाते हैं। और ये देखो यार, इस खेत तक भी पाइप आ चुका है और मम्मी को मैंने कॉल कर दिया था कभी। तो अब पानी भी लगभग, ये देखो अब पानी भी आ गया भाई। 1 2 3, आ जाओ आ जाओ। ये देखो पानी भी आ चुका है। अब रात भर में ये वाला खेत पूरा भर जाएगा। उसके बाद सुबह ट्रैक्टर मंगवा के और इसको भी जोतवा देंगे, दोनों खेत एक साथ हो जाएगा। तो अभी चलो अब चलते हैं घर और आपको मिलते हैं सीधा सुबह।
ये देखो अभी सुबह का बज रहा है 4:30 और अभी फ़िलहाल पापा जा चुके हैं खेत पे और मैं जा रहा हूँ अभी। मैं मुँह मतलब फ्रेश हो रहा था। सुबह सुबह मुझे कुछ ज़्यादा फ्रेश लगता है, वैसे तो इतना सुबह मैं उठता नहीं हूँ, लेकिन पापा जा चुके हैं तो चलो फटाफट से चलते हैं खेत पे। तो ये देखो भाई, पापा जा चुके हैं खेत पे और मेरे लिए बाल्टी यहाँ पे रख दी है और मुझे बोले कि लेके आने के लिए। इसी बाल्टी से भी पानी पूरा खेत में पटाना है। और देखो पूरा रोड में कोई नहीं है, पूरा सन्नाटा है भाई।
और वहाँ देखो यार, पापा जा चुके हैं एकदम उस लाइट के पास, तो मुझे अभी जाना पड़ेगा उतना दूर। और ये पाइप वहाँ से लेके पूरा 400 मीटर तक है, तो अभी 400 मीटर दूर में मेरा खेत है और इतनी दूर तक मैं अभी जा रहा हूँ बाल्टी लेके। और अभी रात का बज रहा है 4:30, मतलब इसको रात तो नहीं बोलेंगे, और पूरी तरीके से अंधेरा है अभी, तो बिना लाइट के मैं चल नहीं पा रहा हूँ। इस रात में इस खेत में पानी पटाया था हमने, और इसी खेत से आगे यहाँ से 3-4 खेत आगे पाइप सीधा कर दिया था दूसरे वाले खेत में, तो उसमें पूरी तरीके से पटा नहीं है पानी क्योंकि बहुत बड़ा सा खेत है, तो इस वजह से अभी बाल्टी लेके आए। वहाँ पे एक तालाब के जैसा थोड़ा सा खेत में पानी जमा हुआ है, तो उस खेत से अभी अपने खेत में सारा बाल्टी से फेंकेंगे। यही खेत में पानी है ठीक, एकदम मस्त तालाब की तरह पानी भरा हुआ है इसमें। तो भाई ये देखो सूरज अब निकलने को है, रात से सुबह हो गया और पापा उधर गए खेत देखने के लिए। जब से मैं और पापा लगे हुए हैं। तो अभी पापा दूसरा खेत को के में पानी ले जाने के लिए वहाँ पे कोड़ रहे हैं। यहाँ पे 3 खेत है टोटल, जिसमें से एक खेत हमने पटा दिया और 2 खेत अभी बाकी है। तो हाँ नया उधर करिए नहीं, तो 2 खेत अभी बाकी रह गया। तो 2 खेत में से एक खेत तो पाइप से पट जाएगा, लेकिन ये वाला खेत हाथ से फिर से पटाना पड़ेगा। तो फटाफट से उधर पापा को मैंने बोला है, पापा मतलब काट रहे हैं खेत ताकि दूसरे खेत तक पानी जा सके। जैसे इसमें कटा हुआ है, ये देखो ये बना हुआ है, इसमें पानी हम लोग डालते हैं और उधर जाता है। तो उसी तरह वहाँ पे पापा बना रहे हैं ताकि पानी उधर लास्ट वाले खेत तक जाए। और चलो यार फटाफट से पटाते हैं क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है, 2 घंटे से हम लोग यहाँ पे लगे हुए हैं। अब तो लगभग लगभग सभी कोई उठ चुके होंगे गांव में। देखो कितना स्पीड पानी जा रहा है, और ये सब हाथ से फेंका हुआ पानी। और ट्रैक्टर भी आ ही चुका है, ये देखो ट्रैक्टर भी आ गया और पापा अभी तक उधर ही है। पूरा थक गया हूँ मैं, सांस फूल रही है मेरी भाई। अब घुसेगा ट्रैक्टर खेत में और सही में मैं तो थक गया हूँ भाई। ये देखो पूरा तालाब बना हुआ है इस खेत में, यही खेत सहारा है अपना। ये लो ट्रैक्टर आ चुका अपने खेत में और अब खेत जोताना शुरू होगा। ये देखो टाइमिंग देखेंगे, कम से कम 50-100 बाल्टी में हो जाएगा। 100 बाल्टी और पानी फटाफट से मारते हैं, तब तक इधर खेत एक चांस कर रहे हैं, तब तक 100 बाल्टी और मार देते हैं।
तो आप लोग देख सकते हैं किसान के लिए कितना मेहनती चीज़ है।
तो भाई अभी पूरा खेत हो चुका है, ये देखो पानी भर चुका है सब पूरा खेत में। और उधर अभी किसी का खेत जोता रहा है, उसके बाद अपने खेत में ट्रैक्टर आएगा। वैसे तो एक बार ट्रैक्टर आ चुका है एक चांस करके और उधर गया है, और फिर अभी दूसरा बार यहाँ आएगा तो पूरा एकदम मस्त प्लेन हो जाएगा मखमल जैसा। उसके बाद इसमें रोपाएगा रोपा। और अभी तो बीहन कबाड़ना बाकी है भाई। ये देखो अभी पापा इधर कादो कर रहे हैं, मट्टी काट रहे हैं, क्योंकि एर पूरा अभी काटना पड़ेगा किनारे किनारे चारों तरफ से। उसके बाद ही खेत एकदम मस्त हो जाएगा, देखने में भी अच्छा लगेगा। और चलो अब पानी चलाते हैं भाई। 1000 बाल्टी चला चुके हैं, 500-500 बाल्टी मैंने और पापा ने। और अब कम से कम 100 बाल्टी और, 100 बाल्टी और चलाना है भाई। ये देखो अभी वो सुबह जब हम लोग आए थे रात को, उस टाइम पे ये घास के ऊपर तक पानी था और अभी घास के नीचे तक हो चुका है। और भीम भी आ चुका है देखने के लिए। तो चलो आ चुके हैं खेत के अंदर। ये देखो कितना पानी है अभी भी, मेरे घुटने से जस्ट थोड़ा सा नीचे है, इतना पानी अभी भी है इस खेत में। मतलब अभी आराम से इस खेत में हम लोग कर सकते हैं खेती, धान रोप सकते हैं इस पानी के भरोसे, क्योंकि भगवान तो पानी गिर नहीं रहे हैं। ये देखो कितना धूप उगा हुआ है, अभी सुबह सुबह का टाइम है, इतना धूप अभी हो चुका है। और ऊपर बादल तो कहीं दिखेगा ही नहीं अच्छा से, आपको लगेगा ही नहीं कि अभी बरसात का मौसम है, ऐसा लग रहा है जैसे गर्मी का टाइम चल रहा है। इधर देखो इस सारा खेत में रोपा रोपा आता था या पानी गिरता था तो, लेकिन इधर दूर दूर तक कहीं आपको खेत जोताया हुआ नहीं दिखेगा। बस एक मेरा खेत दिखेगा और बगल के घर वाले का खेत है उधर।
और देखो इधर यहाँ सामने से घर है, इसीलिए उनका खेत हो रहा है। लेकिन भाई मेरा घर देखो कहाँ है, एकदम वहाँ देखो। और वहाँ से पानी आ रहा है वो पाइप से, रात को आपने देखा। और वहाँ से इस खेत में पानी पटा। और बाकी अभी सुबह 4 बजे से लगे हुए हैं और अभी 7 बज चुका है और लगता है आधा एक घंटा और लगेगा इस खेत को अभी करने में। तो भाई ऐसे तो खेती नहीं होता, मेहनत बहुत ज़्यादा है। मैं तो पिछले 3-4 साल से ही कर रहा हूँ, बाकी पहले तो पापा ही करते थे। चलो 2-4 बाल्टी कर कर के 100 बाल्टी कम से कम और मारते हैं। तो भाई ये देखो यहाँ पे ट्रैक्टर फंस चुका है दूसरे वाले खेत में। बहुत मुश्किल से ट्रैक्टर अब निकल चुका है। और यही वाला खेत था जिसमें कल पानी चल रहा था। और ये देखो पानी अभी भी पूरा भरा हुआ है, इसमें कहीं पानी चलाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। तो भाई ये खेत भी आधा से ज़्यादा हो चुका है और उधर वाला खेत तो हो ही गया। इतना सुबह से मेहनत करने के बाद कल से आज तक अभी भी पानी देखो पट ही रहा है। और इतना मेहनत करने के बाद अभी सिर्फ 2 खेत हो पाया और अभी लगभग सारा खेत बाकी ही है, 6-7 खेत और होगा जो अभी बाकी है। तो उसको अभी देखते हैं क्या होता है, उसको भी पाइप लगा के ही खेत पटाना पड़ेगा। एक रात में एक खेत पटता है भाई, मतलब 5-6 दिन तो लग ही जाएगा सारा खेत को कंप्लीट करवाने में। लेकिन ये दोनों खेत करवाना बहुत ज़रूरी था। ये देखो ट्रैक्टर अभी चल ही रहा है भाई, इधर पानी भी पट रहा है, उधर ट्रैक्टर भी चल रहा है, सारा काम एक ही साथ हो रहा है भाई। और इतना थक चुके हैं ना, सुबह का 8 बज चुका है। ये देखो सूरज एकदम सर पे आ चुका है। सुबह के 8 बजे ही सूरज एकदम ऐसा उगा हुआ है ना, बहुत थक चुके हैं। अभी तो मैं जाऊंगा घर, पहले नहा धो के कुछ खाऊंगा यार, भूख लग चुका है इतना कस के ना, क्योंकि देखो कभी आदत है नहीं इतना सुबह सुबह ये सब करने का। और एक साल छूट जाता है, एक साल बाद ऐसे करने पे बहुत थक जाते हैं। लेकिन मज़ा भी बहुत आता है भाई, सही में मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है, क्योंकि घर का चावल खाने में एकदम बहुत मीठा लगता है और ऐसा लगता है मानो खीर खा रहे हो घर का चावल में। तो मुझे तो बहुत मज़ा आता है भाई ये सब करने में। और बाकी जलने वाले जलते रहें, अपना खेती चालू है।
और बस इस ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। भाई साहब ये देखो यार, बाल्टी से यहाँ पे लग गया है और ब्लड आ रहा था बहुत, लेकिन अभी तो बंद हो चुका है। और वो स्टील वाले बाल्टी से लग गया भाई यहाँ पे, और पूरे हाथ में चोट लग चुका है ये देखो, और इस हाथ में भी ये देखो, ये सारा स्टील का बाल्टी से हुआ जितना चोट लग गया।